गोली मारने के मामले में आरोपित पिता पुतर गिरफतार देशी कत्ताव गोली बरामत बिया थाना शेतर के महियाओ गाउं में रविवार की सुबाँ जमीन विवाद को लेकर एक महिला समेत दो लोगों को गोली मारने के मामले में पुलीस ने त्वरित कारवाई करते हुए आरोपित पिता-पुत्र को गिरफतार कर लिया है पकड़े गए आरोपितों में महुआओ गाउं निवासी ब्रिजराज पांडे उर्फ हाकिम पांडे और उसका पुत्र शामिल है चापेमारी के दोरान कुलीस ने आरोपितों के पास से एक देशी कटा वच्छे जिंदा कार्तूस बरामत किये हैं मालुम हो कि महुआओ गाउं में आपसी जमेन विवाद को लेकर विवार की सुबह दो पक्षों के बीच जढ़ अपनी थी इस दोरान एक पक्ष के लोगों ने महुआओ निवासी 65 वर्षिय व्रिद विश्वेश्वर पांडे और तेतरी देवी को गोली मार कर जखमी कर दिया था घटना में जखमी दोनों लोगों का आरा में इलाज कराया जा रहा है खटना में जखमी विश्वेश्वर पांडे के फट बयान पर पुलीस ने महुआओ निवासी भिचराज पांडे उनकी पतनी देवांती देवी वपुत्र ब्रजेश पांडे के खिलाफ प्रात्मी की दर्जकर त्वरित कारवाई करते हुए दो लोगों को गिरफतार कर च झाल